हेलो दोस्तों, CSC INNOVATIVE ACADEMY में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरीश चंद्र पाठक। दोस्तों, CSC Olympiad 2.0 के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि है 31 मार्च 2021। CSC Olympiad क्या है इसके बारे में विस्तार से जानने के लिए मैंने इससे related वीडियो लास्ट year channel पर अपलोड की हुई है। वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन से पूर्व आप उस वीडियो के माध्यम से सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि CSC Olympiad 2.0 के लिए क्लास थर्ड से ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, मॉक टेस्ट कैसे देंगे और लास्ट ईयर के WNNERS की लिस्ट कैसे चेक करेंगे। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि लास्ट ईयर जो CSC Olympiad 2019-20 में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया था उसका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। रिजल्ट की जानकारी और सेलेक्टेड स्टूडेंट्स की लिस्ट CSC Olympiad की ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध है। आप वेबसाइट से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। चलिए CSC Olympiad की ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं और जानते हैं कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है। ऑफिशियल वेबसाइट के लिए आप अपने ब्राउजर पर टाइप करेंगे csc Olympiad dot com. Click करते ही आप CSC Olympiad की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। यहां पर CSC Olympiad 2.0 एग्जाम की कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, जैसे कि 19 जनवरी 2021 से सारे सब्जेक्ट के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि है 31 मार्च 2021। इसके लिए 20 अप्रैल 2021 से एग्जाम स्टार्ट होंगे। रजिस्ट्रेशन चार्जेज है एक सौ पचास रुपये पर सब्जेक्ट। रजिस्ट्रेशन चाहे तो आप खुद कर सकते हैं अगर आपके पास घर पे लैपटॉप या कंप्यूटर उपलब्ध है, या किसी भी नज़दीकी सीएससी सेंटर से करवा सकते हैं। आप रजिस्ट्रेशन कहीं से भी करें, आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी एक सौ पचास रुपये पर सब्जेक्ट पे करनी होगी। यहाँ पर से आप ओके पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं कि आप कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप एक से अधिक सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग रजिस्ट्रेशन करना होगा। आप Hindi, maths, English, science, GK, cyber, logical reasoning, physics, chemistry और बायोलॉजी के लिए अपनी कक्षा के अकॉर्डिंग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप खुद से रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे और अगर आप सीएससी सेंटर पर जाकर रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो CSC VLE through VLE पर क्लिक करेगा। चलिए सबसे पहले डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जानते हैं। क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप student name, email ID, mobile number, state, city, date of birth, gender और स्टूडेंट का father's name, school name enter करेंगे और यहाँ से आप क्लास सेलेक्ट करेंगे जिस क्लास में आप स्टडी कर रहे हैं अभी।
और यहाँ से आप सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। नीचे रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप पेमेंट पेज पे पहुंच जाएंगे, आप पेमेंट करेंगे। इस तरीके से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के बाद आप स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपनी यूजर आईडी, पासवर्ड और कैप्चा एंटर करेंगे। साइन इन पर क्लिक करेंगे। ये आपका डैशबोर्ड शो हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पर आप अब माई प्लान पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको अपनी प्रोफाइल शो होगी कि आपने जो भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया है वो यहाँ पर शो होगा। जैसे कि इस स्टूडेंट ने जनरल नॉलेज के लिए अप्लाई किया है, क्लास फिफ्थ का स्टूडेंट है और आपको पांच मॉक टेस्ट दिए जाते हैं इस टेस्ट के लिए और पर डे आप दो टेस्ट कर सकते हैं। मॉक टेस्ट के लिए आप स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक करेंगे, ये इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, इनको रीड कर लेंगे और I have read all instructions पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे और स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक करेंगे। ये आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। आप यहाँ से आंसर देंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पर पहुँच जाएंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाएंगे। जैसे ही आपका मॉक टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा आप फिनिश एंड एग्जिट पे क्लिक करेंगे। फिनिश एंड एग्जिट पे क्लिक करते ही आपका मॉक टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा। टेस्ट का रिजल्ट जानने के लिए आप टेस्ट हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना स्टेटस देख सकते हैं। क्योंकि ये टेस्ट अभी कंप्लीट नहीं हुआ है इसलिए इसका स्टेटस पेंडिंग शो हो रहा है। आप रिज्यूम पर क्लिक करके इस टेस्ट को दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप मॉक टेस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। CSC Olympiad के लास्ट ईयर के WNNERS के बारे में जानने के लिए आप WNNERS पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर OLYMPIAD WNNERS 2019-20 पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको लास्ट ईयर के WNNERS की लिस्ट शो हो जाएगी, ऑल WNNERS ऑफ 2019-2020। यहाँ पर रैंक वाइज आप WNNERS की लिस्ट चेक कर सकते हैं, जिसमें फर्स्ट रैंक, सेकंड रैंक और थर्ड रैंक के रैंक शो की गई है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी CSC Olympiad registration mock test और विनर की लिस्ट से रिलेटेड जानकारी। आज के वीडियो में इतना ही। CSC Olympiad में अप्लाई करने के लिए सभी स्टूडेंट्स को CSC INNOVATIVE ACADEMY की ओर से शुभकामनाएं। All the best, thank you.